दोस्तों, बजट में FAME 2 सब्सिडी स्कीम जो है उसका जिक्र हुआ है और सबसे पहले तो ये फेम जो है उसके फुल फॉर्म को समझ लेते हैं। फेम का मतलब होता है Faster Adoption and Manufacturing of EVs, electronic vehicles. तो ये जो फेम स्कीम है इसके नाम से ही पता चल जाता है कि सरकार चाहती है कि हम जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स हैं उनको एडॉप्ट करें, यानी कि हम धीरे धीरे करके डीजल और पेट्रोल व्हीकल्स को यूज करना बंद कर दें और इसी के साथ साथ जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं वो भी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग करें। तो दोनों तरफ से ये फेम स्कीम जो है वो काम कर रही है। वैसे दोनों तरफ से I mean to say supply पर भी और डिमांड पर भी, सप्लाई मैन्युफैक्चरिंग के साथ और डिमांड जो है वो मेरे आप जैसे यूजर्स जो जिन जितना अडॉप्ट करेंगे उतनी ये ईवीज जो है वो हमारे देश में स्प्रेड होती जाएगी। अब खबर यह है कि गवर्नमेंट ने जो FAME 2 सब्सिडी स्कीम है तो इसका एलोकेशन इस साल बजट में लगभग डबल कर दिया है। सरकार जो है वो एक्सेलरेट कर रही है, राइट। ज़्यादा पैसे FAME 2 को देने का मतलब यह है कि सरकार ज़्यादा पुश देना चाहती है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स पर। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। आप सोचिए, ये आंकड़ा तो मैंने कई बार आपको बताया है, राइट, कि 80-85% जितना हमारा जो ऑयल है, राइट, वो हम इंपोर्ट करते हैं। तो जस्ट इमेजिन कि ये सारे जो देश हैं, फॉर एग्जांपल सऊदी अरेबिया और कतार और दूसरे जो भी ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं, इसमें रशिया भी आ गया, तो ये सारे देश जो हैं उनके पास बहुत सारे पैसे हैं। पैसे इसलिए हैं क्योंकि ये नेचुरल रिसोर्स जो है ऑयल उनको मिल गया और फिर ये ऑयल जो है उसकी डिमांड आई तो ये ऑयल जो है वो एक्सपोर्ट करने लगे, तो बहुत सारे पैसे जो हैं वो उन्होंने इकट्ठा किए। अब क्योंकि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करते हैं तो इनकी जो एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि दादागिरी, राइट, ये शब्द मैं जानबूझकर यूज़ कर रहा हूँ, राइट, ये सारे देश जो हैं कई बार बहुत सारी गलत चीज़ें करते हैं, लेकिन क्योंकि ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो कोई उनको इतना खास कुछ कह नहीं सकता। और बहुत सारे जियोपॉलिटिकल इश्यूज जो हैं उसके अगर आप कोर में जाएंगे, उसकी गहराई में जाएंगे, then you will find कि it's always about economy, it's always about money. For example, अगर मैं सऊदी अरेबिया वर्सेस ईरान की बात करूं तो आपको लगेगा कि सऊदी अरेबिया सुन्नी मुस्लिम देश है, ईरान जो है वो शिया मुस्लिम देश है, तो इन दोनों के बीच में जो इश्यू है it's more about religion. नहीं, रिलीजन जो है वो सबसे विजिबल चीज़ है, राइट, लेकिन जो रियलिटी है वो वही है कि ये दोनों देश में से कौन सा देश ज़्यादा से ज़्यादा ऑयल एक्सपोर्ट करेगा। जितना वो ऑयल एक्सपोर्ट करेंगे उतने उनके पास पैसे आएंगे, और जितने पैसे आएंगे तो उतना वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, डिफेंस में ताकतवर बनते जाएंगे, और डिफेंस में ताकतवर बने तो पूरा वो जो रीजन है वो उनके कंट्रोल में आ जाएगा। और वो रीजन अपने कंट्रोल में आने का मतलब है कि एक तरह से इनडायरेक्टली दुनिया पर अपना वेट जो है वो बढ़ा देना। क्योंकि I am just giving you one example कि सऊदी अरेबिया मान लीजिए कि वेस्ट एशिया के आप इसराइल को छोड़कर बाकी के सारे देश जो हैं वो अगर सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया की अम्ब्रेला के तहत या, या फिर उसकी टीम में ज्वाइंट हो जाए तो फिर सऊदी अरेबिया जो है वो कितना ज़्यादा वेट दुनिया पर डाल सकता है, राइट। तो this is just one thing कि जब हम ईवीज़ का इस्तेमाल ज़्यादा यहाँ पर करेंगे, अब मैं जानता हूँ कि ईवीज़ को लेकर बहुत सारे चैलेंजेस हैं, राइट। सोलार पैनल को यहाँ पर हमें और ज़्यादा प्रोड्यूस करना पड़ेगा, फिर जो इलेक्ट्रिसिटी हम पैदा कर रहे हैं तो आज ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कोल से पैदा हो रही है, तो अगर आप कोयले से पैदा की गई इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल ईवीज़ के लिए कर रहे हैं तो इसका कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन हाँ, रिन्यूएबल एनर्जी से अगर ईवी चार्ज हो रही है तो फिर डेफिनेटली इसका फ़ायदा होगा। लेकिन रिन्यूएबल एनर्जी के लिए जो उसका उसके कंपोनेंट्स है, मैन्युफैक्चरिंग है, वो भी हमारे देश में होना चाहिए। अब एक वक्त था जब इंजीनियरिंग में लेट्स से जर्मनी बहुत आगे हैं, right, we know German cars, VW, Audi, Mercedes, BMW, इसके अलावा भी कुछ ऐसी कार्स हैं, they are very good, right, in terms of driving, build quality, ये सारी चीज़ें। तो अब भारत को एक जो कहते हैं ना लेट कमर्स एडवांटेज यहाँ पर लेना है कि भले ही इंटरनल कंबशन इंजन जिनको आइस कहते हैं तो इसमें हम इतने आगे नहीं रह पाए हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स जो हैं तो इसमें हमारे यहाँ पर अगर राइट Research and Development है और राइट अगर एनवायरनमेंट क्रिएट किया गया बिजनेस का, तो फिर ईवी में हम एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं, राइट। भारत एक बहुत बड़ी ब्रांड बन सकता है और हमने देखा है कि बहुत सारी नई नई कंपनीज जो है वो ईवी के प्रोडक्ट्स को लॉन्च कर रही हैं। तो यहाँ पर FAME 2 को जोर देने का मतलब यही है कि सरकार ग्रीन मोबिलिटी जो है इसको और ज़्यादा बढ़ावा देना चाहती है, एक्सेलरेट करना चाहती है। इसके दो फायदे होंगे। नंबर वन फ़ायदा ये होगा कि एक तो वीनो के कार्बन एमिशन जो है वो कम हो जाएगा, और दूसरा जो फ़ायदा होगा वो ये होगा कि ट्रांसपोर्टेशन का जो कॉस्ट है वो नियरली ख़त्म हो जाएगा। दिस रिमाइंड्स मी, जब भी मैं ईवीज़ की बात करता हूँ तो मुझे वो वक्त याद आता है कि जब मोबाइल फ़ोन हमारे देश में इंट्रोड्यूस हुए तो उस टाइम पर इनकमिंग के भी पैसे थे और आउटगोइंग के भी पैसे थे, राइट, और सात रुपये दस रुपये इतना रहता था चार्ज। आज आप देखिए लगभग आप दो सौ रुपये का रिचार्ज कराएंगे तो पूरा महीना, ये एक एवरेज प्राइस में बता रहा हूँ, राइट, इससे कम भी हो सकती है। आई थिंक इसराइल में सबसे, दुनिया का सबसे चीपेस्ट डेटा जो है वो इसराइल में है, और इसराइल के बाद uh, शायद हमारा नंबर आता है। I am not sure about it, लेकिन I am sure कि इसराइल में सबसे चीपेस्ट डेटा है और सेकंड नंबर पर इंडिया है। ऐसा कुछ मैंने कुछ समय पहले पढ़ा था। ये एक बात जो है वो अभी मेरे दिमाग में आई तो I thought let me share it with you. But anyway, तो दो सौ रुपये में आप लगभग हर रोज़ टू जी बी डेटा आपको मिलेगा और कॉल्स जो हैं ये अनलिमिटेड होते हैं, राइट। आप कितने भी कॉल ट्वेंटी फोर बाई सेवन आप कॉलिंग कीजिए, कोई चार्ज नहीं लगेगा। तो दो सौ रुपये में पूरा महीना, इमेजिन, तो it's nearly free, isn't it. ये ऐसी चीज़ है कि लगभग हर एक व्यक्ति हमारे देश में इसको अफोर्ड कर सकता है। Same thing will happen with transportation as well. जब पूरी जो चेन है इसकी, यानी कि सोलार पैनल, हमारे देश में प्रोड्यूस होगी, फिर ईवीज हमारे देश में प्रोड्यूस होगी, उसके जो रॉ मटेरियल हैं उसका एक्सेस हमारे पास अच्छा होगा, ये सारी चीज़ें होगी और रिन्यूएबल एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी पैदा करेंगे और हर जगह पर अवेलेबल होगी, तो फिर ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट जो है वो कम हो जाएगा और फिर हमारे देश में बनने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उसकी कॉस्ट जो है वो बहुत कम हो जाएगी। और फिर दूसरे बेनिफिट्स आप देखिए कि भारत जो है वो बहुत बड़ी मात्रा में, मीन्स सनी डेज की कोई यहाँ पर हमारे यहाँ पर कमी नहीं है, राइट। तो धूप जो है वो काफ़ी अच्छी होती है, तो इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन जो है वो काफ़ी अच्छा होगा। तो ये कुछ बड़ी बड़ी बातें इसके साथ जुड़ी हुई है। तो सिर्फ FAME 2 को हमें इससे ही लिमिटेड नहीं देखना है कि क्या आंकड़े हुए और कितना एलोकेशन किया, लेकिन उसके नीचे की जो चीज़ें हैं उसको भी हमें समझना है। अब 2023-24 का ये जो नया फाइनेंशियल ईयर जो अप्रैल से स्टार्ट होगा, तो उसके लिए 5172 करोड़ रुपीस जो है वो सरकार ने एलोकेट किए हैं बजट में। जो ये करंट फाइनेंशियल ईयर है तो इसमें 2897 करोड़ रुपीस जो है वो एलोकेट किए हैं। और 2020 में फेम को लॉन्च किया गया था और तब से लेकर आज तक का ये हाईएस्ट एलोकेशन है। तो हम कंसिस्टेंटली देख रहे हैं कि सरकार जो है इस, इस इसमें जो पैसे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करें। अब एक और प्रश्न आता है कि ये जो फेम स्कीम है वो किस मंत्रालय के द्वारा ऑपरेट की जाती है या फिर किस मंत्रालय के तहत ये ऑपरेट करती है? Finance ministry, heavy industries ministry, transport ministry या फिर आईटी एंड इलेक्ट्रॉनिक्स मिनिस्ट्री। तो ये एक इंटरेस्टिंग प्रश्न है, इज़न्ट it? ऐसा इजीली आपको एक प्रश्न पूछा जा सकता है, सोचिए इसके बारे में। वैसे इसका आंसर आपकी स्क्रीन पर है, it is ministry of heavy industries. ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अभी कुछ समय पहले डीआरआई यानी कि डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने एक इश्यू जो है वो फ्लैग किया था और ये कहा था कि फेम स्कीम जो है तो इसमें बहुत सारे लोग जो हैं वो इसका गलत फ़ायदा उठा रहे हैं, यानी कि इस इसमें पैसे जो है वो क्लेम कर रहे हैं एंड थिंग्स लाइक दैट. तो इस चीज़ को लेकर डीआरआई ने एक इन्वेस्टिगेशन जो है वो भी स्टार्ट कर दी है, खास करके इंपोर्ट्स को लेकर। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स के कंपोनेंट्स जो हैं उनको यहाँ पर इंपोर्ट किया जाता है और फिर कस्टम्स ड्यूटी जो है उसको इवेड किया जाता है। तो ये सारी चीज़ों पर अभी इन्वेस्टिगेशन जो है वो चल रही है। रही बात आंकड़ों की, तो हमारे देश में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स के आंकड़े भी काफ़ी इंक्रीज हुए हैं। लास्ट ईयर अगर आप देखें तो three lakh twenty five thousand जितने ईवीज जो हैं वो बेचे गए, रजिस्टर्ड हुए, और सॉरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, और ट्वेंटी ट्वेंटी टू में अगर आप देखेंगे तो एक मिलियन यानी कि दस लाख जितने इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स जो हैं वो रजिस्टर हुए और इसमें सबसे ज़्यादा जो हैं वो टू व्हीलर्स हैं। जो एक्सपर्ट्स हैं इस इंडस्ट्री के साथ जुड़े हुए हैं उनका कहना यह है कि फेम के तहत जो डिसबर्समेंट है कि किसी ने व्हीकल खरीद लिया तो अब ये जो सब्सिडी के पैसे उस मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को मिलने चाहिए तो ये टाइम पर नहीं मिल रहे हैं। This is the biggest issue. और कुछ एक्सपर्ट्स यानी कि इंडस्ट्री के साथ जुड़े हुए लोगों ने कहा कि ये फंड का डिले जो है वो पाँच पाँच महीनों का डिले होता है, लगभग आधे साल का डिले होता है, तो this is not healthy for the business, right. और 2020 जब इसको लॉन्च किया गया तब से लेकर आज तक देखें तो टोटल सरकार ने 9687 करोड़ रुपीस जो है वो इसके लिए एलोकेट किए हैं। आज थर्ड February है दोस्तों। अब बात करते हैं हम एक एडिटोरियल के बारे में। A shot for science, the Hindu का ये आर्टिकल है। बजट जो है वो अभी रिलीज हुआ है, तो ऑफकोर्स बजट के साथ जुड़े हुए कुछ आर्टिकल्स हमें देखने को मिलेंगे। इसके साथ मैं आपको बताना चाहता हूं कि कल मैंने आपको बताया था कि मैं बजट का लेक्चर जो है वो आपके लिए लेकर आऊँगा। तो मैंने बजट के साथ जुड़े हुए बहुत सारे इंटरेस्टिंग पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है वो लगभग कल मैं पूरा दिन वही कर रहा था और मैंने अलग अलग न्यूज़पेपर्स जैसे कि फाइनेंशियल एक्सप्रेस, राइट, फिर Business Standard, Economic Times, right, ये पूरे पूरे पेपर्स मैंने कल पढ़े, राइट। बहुत सारी कमेंट्स लिखी गई है, एक एक चीज़ पर दो दो एक्सपर्ट्स ने कुछ ना कुछ लिखा है, तो वो सारी चीज़ें मैंने स्टडी की और आज मेरे पास लगभग आप समझ लीजिए कि 50% जितना जो बजट का जो लेक्चर है उसकी जो पीपीटी है वो तैयार हो चुकी है। बाकी के 50 जो है वो अब मुझे तैयार करनी है, उसमें मुझे इतना कोई खास वक्त नहीं लगेगा, maybe one hour, one and half hour. और होपफुली आज दोपहर तक आपको ये बजट वाला लेक्चर जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो मैंने पूरी Research की और मैं इसमें जल्दबाजी नहीं करना चाहता था। जनरली क्या होता है कि बजट के जो पॉइंट्स होते हैं उनको ऐसे ही धड़ाधड़ एक्सप्लेन करके <laughs> वीडियोस अपलोड किए जाते हैं, but I don't want to do that. मुझे एक एक छोटी बड़ी चीज़ जो है वो आपको एक्सप्लेन करनी है ताकि इकोनॉमी के साथ जुड़े हुए बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो भी क्लियर हो जाए और पूरा बजट जो है वो आपको समझ में आ जाए। Okay, a shot for science, Ministry of Science and Technology, और इसमें Research and Development की बात करें तो Research and Development के लिए बजट ने 16,361.42 करोड़ रुपीस जो हैं वो एलोकेट किए हैं। एक 15% जितना इंक्रीज हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, which is a good thing. लेकिन अगर हम 2021, 2022 और 2022-23 के आंकड़ों के बीच में कंपैरिजन करें तो it is it it has been decreased, right, 3.9% decrease है। However, between 2021 22 and 2022 23 the ministry has seen a decrease, seen a 3.9% decrease. और ज़्यादातर ये जो पैसे हैं ये 16,361.42 करोड़ रुपीस, तो इसमें सबसे ज़्यादा चंक जो मिलेगा वो मिलेगा डीएसटी यानी कि department of science and technology को। उसके लास्ट ईयर के मुकाबले 32.1% ज़्यादा पैसे डीएसटी को इस साल मिलेंगे। फिर 2683.86 करोड़ जो है वो डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी को मिलेंगे डीबीटी, और 1.9% जितना जो 5009 5746.51% जो मिलेगा वो मिलेगा department of science and industrial research D S R D S I R को, राइट। और ये 1.9% ज़्यादा है जो लास्ट मिला था उससे। अब सरकार जो है इसने बजट में एक डीप ओशियन मिशन के बारे में बात की है और इसमें बहुत सारे जो डीप सबमर्सिबल व्हीकल हैं, इस प्रकार के व्हीकल्स, तो इसके कंपोनेंट्स जो हैं उनको बनाने की बात है और इसमें रिसर्च करनी पड़ेगी, राइट। तो इसके लिए नेशनल फाउंड रिसर्च फाउंडेशन जो है उसको काफ़ी ज़्यादा पैसे मिले हैं कंपेयर टू लास्ट ईयर। इसी के साथ सरकार ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च को भी जोर दिया है। निर्मला सीतारमन जी ने कहा था कि जो बजट की स्पीच है उसमें कि artificial intelligence made in India and artificial intelligence made for India. तो यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो एक फ्यूचर की टेक्नोलॉजी मानी जाती है, तो इसमें भारत जो है वो काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट करेगा, आर एन डी करेगा, which is a good thing. बहुत सारी जॉब्स भी जनरेट होगी और नए लेवल्स तक हम पहुंच पाएंगे। मैंने ऐसे नए लेवल्स I mean to से कि एंड ऑफ द डे सारा साइंस और ये सारी चीज़ों की जो टेक्नोलॉजी है, साइंस है, तो इसका जब भी डेवलपमेंट होता है तो इवेंचुअली इसका लक्ष्य यही होता है कि ह्यूमन बींग्स जो हैं उनका जीवन थोड़ा और ज़्यादा सरल हो जाए। लेकिन इसमें अब मुझे अब हमें सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट है उसको भी ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा कोई ऐसी कोई चीज़ हम डेवलप ना करें जिससे फिर पर्यावरण का नुकसान हो, जो इकोसिस्टम है उसका नुकसान हो। तो we need to keep that thing in mind as well. इसके साथ लेबोरेटरी मेड डायमंड्स, राइट, तो इसकी भी टेक्नोलॉजी जो है इसको स्केल अप किया जाएगा। और जो सिकल सेल एनीमिया है, ये खास करके कुछ ऐसे पॉकेट्स हैं हमारे देश के जहाँ पर ट्राइबल लोगों को ये बीमारी ज़्यादा होती है। तो 2047 तक में बजट की कुछ चीज़ें मुझे याद आ रही हैं, कल मैंने रिसर्च की ना, तो I I know this thing कि 2047 तक हमारे देश में सिकल हमारे देश को सिकल सेल एनीमिया फ्री बनाना है। तो इसके लिए भी रिसर्च सेंटर्स जो हैं वो खोले जाएंगे। As with previous governments, this government too has not succeeded in increasing the percentage of spend on research and development to beyond 1% of GDP. पहले की सरकारें भी ऐसा करती रही, इस ये सरकार जो है वो भी है, चलो एलोकेशन बढ़ा रहे हैं, लेकिन हमारी जीडीपी का 1% जो है उससे कम पैसे हम आर एन डी में इन्वेस्ट कर रहे हैं। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 जो है उसका कहना यह है कि भारत जो है वो अपनी जीडीपी का 0.7% आर एन डी में इन्वेस्ट करता है। और अगर आप एक एवरेज निकालेंगे दुनिया के जितने भी डेवलप्ड और टेक्नोलॉजिकली एडवांस देश हैं वो अपनी जीडीपी का लगभग 2% जितना जो है, 2% से ज़्यादा जो है वो आर एन डी में इन्वेस्ट करते हैं।
और ऐसा नहीं है कि सिर्फ फंड से ही सारी चीज़ें होती है। Research and development is not just about money. Yes, money is a very important thing, लेकिन सिर्फ मनी नहीं है। पैसों के साथ साथ जो हमारे रिसर्चर्स हैं उनको क्वालिटी इक्विपमेंट टाइम पर नहीं मिलते हैं, ब्यूरोक्रेटिक बहुत सारा रेड टेपिज्म है, राइट। तो हमें प्रोसीजर को ईजी करने की ज़रूरत है। और Research and Development जो है ना वो कल्चर से होता है, राइट। तो इसके लिए कल्चर इन द सेंस कि एक यूनिवर्सिटी जो है तो उसमें स्वतंत्रता हो, लोग जो हैं वो फ्री थिंकिंग कर सके, राइट। मैं इसकी और ज़्यादा गहराई में जा सकता हूँ, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक चीज़ बता दूँ कि अगर आप रिसर्च कर रहे हैं ना तो कुछ छोटी छोटी चीज़ें, जैसे कि एक रिसर्चर जो है उसके पास दो चीज़ों का एक्सेस होना चाहिए। अब इसके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा है। एक तो यह है कि ऐसी ऑफिस जिसमें जब वो जाए तो उसकी एक प्रकार से गुफा बन जाए कि अगर लेट्स से मैं means I will give you one example, जब मैं किसी चीज़ की गहराई में उतरना चाहता हूँ, फॉर एग्जांपल अगर मैं कोई किताब पढ़ रहा हूँ और उस किताब के कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स जो हैं वो मुझे आपके साथ शेयर करने हैं, तो उस टाइम पर मेरी जो ऑफिस है उस ऑफिस में कोई भी अलाउड नहीं होता है, राइट। कोई भी इन द सेंस कि मोबाइल फ़ोन भी नहीं होता है। तो I am like cocooned in this office, पूरी दुनिया से कनेक्शन जो है वो टूट जाता है, ना कोई फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, कुछ भी नहीं। और जब कोई चीज़ें मैं आपके साथ इंटरेक्ट करता हूँ या फिर मेरी टीम के साथ इंटरेक्ट करता हूँ तो एक ऐसी जगह है जहाँ पर हम मिलकर कॉन्फ्रेंस और ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। This is just small thing, लेकिन बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस में ये चीज़ नहीं है। तो वो जो डेप्थ चाहिए ना रिसर्चर को, रिसर्चर को वो डेप्थ कभी मिल ही नहीं पाती, क्योंकि उनको ये फैसिलिटीज, बेसिक फैसिलिटीज ये होती है, ये नहीं मिलती। और बहुत कम यूनिवर्सिटीज में ऐसा होता है, और दुनिया की जो टॉप यूनिवर्सिटीज हैं उसमें ये सारी चीज़ों का ख्याल रखा जाता है। तो इट्स ऑल अबाउट कल्चर कि जो ऑर्गेनाइजेशन चला रहा है क्या वो ये बारीकियां देख पा रहा है या नहीं। That is a very big question. The bulk of research continues to be funded by government and the participation of the private sector has grown only incrementally. सारी चीजें गवर्नमेंट ही फंड करती रहेगी तो भी नहीं चलेगा। गवर्नमेंट के साथ साथ जो प्राइवेट सेक्टर है उसका भी कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, क्योंकि हम देखते हैं कि फॉर एग्जांपल बैंक की बात करें तो गवर्नमेंट बैंक की क्या प्रोसेस है, कितनी स्लो है, वी ऑल नो। आप कभी लोन लेने के लिए जाइएगा आपको पता चल जाएगा। और प्राइवेट सेक्टर जो है उसने कितने सारे इनोवेशंस किए हैं, कितनी सारी एक स्पीड होती है ना प्राइवेट सेक्टर की, एक एक नज़र होती है। तो वैसे ही बहुत सारे एरियाज में जहां पर आर एन डी की ज़रूरत है तो वहां पर अगर हम प्राइवेट सेक्टर को ऑन बोर्ड लेकर आए तो फिर रिसर्च की क्वालिटी और स्पीड जो है वो बढ़ सकती है। और this reminds me of one more thing, it is called Golden triangle. Golden triangle में क्या है कि एक ऐसा ट्रायंगल आप बना लीजिए and this triangle is for research and development. ठीक है, तो यहां पर रहेगी यूनिवर्सिटी, राइट। यूनिवर्सिटी में रिसर्च, यूनिवर्सिटी का मतलब यही होता है कि वहां पर आर एंड डी होगी। फंड्स की बात करें तो एक तरफ गवर्नमेंट है और एक तरफ पीपी लिख रहा, पीपी लिख रहा हूं यहां पर, दैट मींस प्राइवेट प्लेयर्स। तो गवर्नमेंट जो है वो ऐसी पॉलिसीज बनाएगी जिससे यूनिवर्सिटीज जो हैं वो स्वतंत्र रहे। गवर्नमेंट अपने पैसे जो हैं वो यूनिवर्सिटीज को देगी, लेकिन उनको आर एंड डी की स्वतंत्रता भी देगी। जब ये चीज होगी तो प्राइवेट प्लेयर्स जो हैं उनके लिए भी गवर्नमेंट ऐसी सिचुएशन क्रिएट करे कि अगर आपको लेट्स से टैक्स में कुछ बेनिफिट चाहिए तो आप आर एंड डी में पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपको टैक्स एग्जेम्पशन मिलेगा, फॉर एग्जांपल। तो प्राइवेट प्लेयर्स जो हैं वो आर एंड डी करने के लिए स्टूडेंट्स को स्पॉन्सरशिप करेंगे और इवेंचुअली क्या होगा, आर एंड डी को बढ़ावा मिलेगा। तो ये एक सर्कल जो है, ये नॉट सर्कल सॉरी, ये एक ट्रायंगल जो है वो आज भी हमारे देश में उतना ज़्यादा मैच्योर नहीं हुआ है। तो we need to work on this thing. तो ये एक out of the box idea है, right. Trading more within Asia makes economic sense. The Hindu का ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। अब थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023 की बात है जब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने एक वार्निंग इश्यू की। ये वार्निंग ये कहे, ये वार्निंग में ये कहा है कि जो ग्लोबल ट्रेड है वो स्लो डाउन हो जाएगा। जो 2022 में ग्लोबल ट्रेड जो है वो 5.1% जितना रहा, 2023 में ये 2.4% हो जाएगा, यानी कि हमारे एक्सपोर्ट्स भी कम होंगे, जिसके बारे में हमने इससे पहले भी बात की थी। और हाँ, इकोनॉमिक सर्वे में हमने इसके बारे में बात की थी। बाय द वे, आपने अगर इकोनॉमिक सर्वे का लेक्चर नहीं देखा है तो उसको देख लीजिएगा। तो साउथ एशिया जो है वो एक ऐसी, एक ऐसा लोकेशन है कि अब साउथ एशिया को, क्योंकि ग्लोबल स्लो डाउन होने वाला है और ये बात आईएमएफ ने अपने रिपोर्ट में बता दी है, तो हमारे लिए सबसे बेस्ट क्या है? बेस्ट यही है हमारे in the sense South Asia के लिए। दक्षिण एशिया कितने देश हैं? Afghanistan, Pakistan, India, Bhutan, Nepal, Sri Lanka, Maldives and Bangladesh. One two three four five six seven eight, आठ देश हो गए। और ये देश जो हैं वो SAARC के भी देश हैं, ठीक है।
तो अब हमें साउथ एशिया के जो देश हैं उनके लिए और भारत के लिए बेस्ट यही रहेगा कि हम एशियन देशों के साथ और ज़्यादा व्यापार करें। और जब एशियन देशों की बात आती है तो ऑफ कोर्स इसमें आसियान आ जाता है, इसमें दस दस कंट्रीज हैं, association of South East Asian nation. इसके साथ जापान आ जाएगा, साउथ कोरिया आ जाएगा, चाइना आ जाएगा, राइट, और दूसरे छोटे बड़े देश जो हैं इसमें ऐड हो जाएंगे। तो बेसिकली ये जो टॉपिक है उसके नाम से पता चल जाता है, trading more within Asia makes economic sense, कि विद इन एशिया, कि एशिया के अंदर ही अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड करें तो ये और अच्छा होगा, इकोनॉमिकली सेंसिबल होगा ये। रशिया यूक्रेन वॉर, फिर ग्लोबल सप्लाई चेन, इसमें चाइना में लॉकडाउन होना और दूसरे इश्यूज और कोविड नाइन्टीन वायरस, ये सारे चैलेंजेस की वजह से ये स्लो डाउन जो है वो हमें देखने को मिला है। नाइनटीन नाइन्टीज़ से देखें तो साउथ एशिया और ईस्ट एशिया ट्रेड जो है उसमें एक हमें पेस यानी कि एक स्पीड जो है वो देखने को मिली है। उसके पीछे one of the reason is कि भारत की जो लुक ईस्ट पॉलिसी और एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, इसकी वजह से फिर से एक री अलाइनमेंट जो है वो हमें देखने को मिला है। और साउथ एशिया जो है वो रिफॉर्म्स भी करने लगा है और चाइना भी, चाइना में से दूसरी कंपनीज जो है वो एशिया के दूसरे देशों में जा रही है, जैसे कि वियतनाम है, बांग्लादेश है, इंडिया है एक्सेट्रा। तो चाइना से ग्लोबल सप्लाई चेन जो है वो ऑफशोर हो रही है, चाइना से दूसरे देशों में जा रही है। तो this is also a good sign for all this countries. अगर हम टोटल मर्चेंडाइज की बात करें, मर्चेंडाइज यानी कि गुड्स जो ट्रेड हुए हैं साउथ एशिया और ईस्ट एशिया के बीच में इन टर्म्स ऑफ डॉलर, तो ये 1990 से 2018 के बीच में देखें तो 10% का एनुअल ग्रोथ रहा है। 2018 में ये 332 बिलियन डॉलर का व्यापार हुआ साउथ एशिया और ईस्ट एशिया के बीच में, और आने वाले समय में ये 500 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा। तो ये चीज़ को और ज़्यादा स्मूथ करने के लिए क्या ज़रूरी है? ज़रूरी ये है कि जो बैरियर्स हैं, राइट, जो कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस, कुछ ऐसे टैरिफ्स हैं। टैरिफ्स का मतलब होता है कि direct for example import duty, right, custom duty, import duty, ये सारी चीज़ें। और नॉन टैरिफ मेजर्स का मतलब ये होता है कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस आपने बनाए। फॉर एग्जांपल खाने पीने की चीज़ें हैं तो आपने कहा कि ये ये चीज़ें होनी चाहिए, इसमें इतना प्रोटीन होगा तभी एक्सेप्ट होगा and things like that, you know. तो कुछ चीज़ें क्वांटिटी के साथ जुड़ी हुई है, कुछ चीज़ें क्वालिटी के साथ जुड़ी हुई है। तो tariff is more like quantity, non tariff is more like qualitative measures. तो इनको थोड़ा और क्लियर करने की जरूरत है। जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं तो इनके परफॉर्मेंस को इंप्रूव करना, और स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में जो सर्विसेज हैं तो उनमें ज़्यादा इन्वेस्ट करना और इसमें और ज़्यादा इसको रिफाइन करना जो है, ये कुछ ऐसे स्टेप्स उठाए जा सकते हैं जिससे ये ट्रेड जो है वो और ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। इसी के साथ साथ जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स हैं उसमें आगे बढ़ना, और यहाँ पर ये सजेशन दिया गया है कि भारत, वैसे आपको पता है कि यूएई के साथ हमने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया, ऑस्ट्रेलिया के साथ हमने किया, जापान के साथ तो एक लंबे समय से है, लेकिन जापान के साथ हमारा ट्रेड जो है वो उतना खास नहीं है। फिर यूके के साथ बातचीत चल रही है, ईयू के साथ चल रही है, कनाडा के साथ चल रही है, यूएसए के साथ चल रही है।
अफ्रीका के साथ भी ऐसी बातचीत जो है वो फ्यूचर में हम करेंगे। तो हमें फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स के माध्यम से अलग अलग एशियन देशों के साथ आगे बढ़ना चाहिए और फिर eventually regional comprehensive economic partnership में जोड़ने की बात यहाँ पर बताई। But I don't think so कि भारत जो है वो अभी करेगा ये। भारत एफटीए के माध्यम से ही आगे बढ़ेगा और फिर फ्यूचर में फ्यूचर में मे बी दस पंद्रह साल के बाद शायद राइट हम RCEP को ज्वाइन करें। वैसे भारत जो है वो RCEP ज्वाइन करने वाला था, लेकिन लास्ट मोमेंट में भारत निकल गया क्योंकि ये एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। अगर अगर हम इसको ज्वाइन करते तो सबसे बड़ा इश्यू ये होता कि चाइना के सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो यहाँ पर डंप होते, राइट, क्योंकि इंपोर्ट ड्यूटी हट जाती तो चाइना जो है वो हमारी इंडस्ट्रीज को बर्बाद कर देता। तो अच्छा हुआ कि हमने ये नहीं किया। अब हम ये भी जानते हैं कि क्योंकि SAARC जो है वो इतना कोई फंक्शन नहीं कर पा रहा है, इस, इसके बारे में हमने बात की थी because of this Pakistan and India issue. तो भारत ने अब फोकस जो है वो बिम्स्टेक पर दिया है, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. तो इसमें भी जो भी बैरियर्स हैं, हर्डल्स, इनको हटाते हुए बिम्स्टेक और आसियान को ज्वाइन करने की जरूरत है, जो प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। क्योंकि ये बिम्स्टेक जो है, जो मैंने आठ देश बताया ना, उसमें से आप ये तीन देशों को निकाल दीजिए, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और मालदीव्स, राइट। बाकी के जो SAARC के देश हैं, पांच देश SAARC के, वो हैं बिम्स्टेक में, और दो देश आसियान के हैं, थाईलैंड और म्यांमार। तो ये टोटल हो गए सात देश इसके। तो बिम्स्टेक जो है इट्स मोर लाइक SAARC और आसियान के बीच का एक ब्रिज है, right. Slowing global trade means that trading more within Asia makes economic sense. India is South Asia's largest economy. और जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी जो है हमारी, ये हमें गुड प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है कि हम इस दिशा में आगे बढ़े। I hope things are clear. Move fast regulators, Times of India का ये आर्टिकल है। Adani Enterprises के बारे में हमने इससे पहले भी बात की थी। उन्होंने अपना जो फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर है उसको कैंसिल कर दिया और जो भी इन्वेस्टर्स के जिन्होंने ये खरीदा था तो उनको पैसा जो है वो वापस देने की प्रोसेस जो है वो स्टार्ट कर दी है। अदानी के पिछले कुछ दिनों का लॉस गिने, उनकी मार्केट वैल्यू जो है वो हंड्रेड बिलियन डॉलर से कम हुई है और उनके सारे के सारे मीन्स उनके शेयर्स जो है वो 27 परसेंट उनकी वैल्यू जो है वो कम हुई है। अब इस मुद्दे को लेकर पार्लियामेंट जो है वो एडजर्न हो गया और आरबीआई ने बैंक्स को ये पूछा है कि अदानी फर्म्स में आपका एक्सपोजर कितना है। इसका मतलब ये होता है कि आपने कितने पैसे इसमें इन्वेस्ट किए हैं, कितनी लोन दी है, कितने शेयर्स हैं आपके पास, वगैरह वगैरह। सेबी जो है वो भी एक्टिव हो चुका है और एनएसई जो है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, इन्होंने भी अदानी की कुछ ऐसी कंपनीज हैं तो इनको एडिशनल सर्वेलेंस में रखा है। चीज़ों को अच्छी तरीके से मैग्नीफाइंग ग्लास से इसको देखा जा रहा है कि कोई गलती तो यहाँ पर या फिर कोई नेगेटिव चीज़ तो यहाँ पर नहीं हो रही है।
And this is very important क्योंकि आज के जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ऐसी फर्म्स जो हैं जिनको हम कॉन्ग्लोमेरेट्स कहते हैं, जो अलग अलग बिजनेसेस में होती है लेकिन एक ही कंपनी की अलग अलग कंपनीज होती हैं, तो इनकी लिंकेज जो है फाइनेंशियल लिंकेज वो अलग अलग ज्यूरिसडिक्शन में होती है। कुछ पैसे यूके से आए हैं, कुछ पैसे यूएसए से आए हैं, कुछ पैसे न जाने किन किन देशों से आए हैं, कुछ पैसे भारत से हैं। तो फिर ऐसा जब होता है और ऐसे कोई इश्यूज होते हैं तो भारत पर एक इम्पैक्ट आती है और भारत की दूसरी कंपनीज पर भी इसकी इम्पैक्ट जो है वो आ सकती है। फॉर एग्जांपल 2008 की जो क्राइसिस हुई तो अमेरिकन रेगुलेटर्स जो हैं वो उस समय पर सोए हुए थे, लेकिन फिर पता चला कि ये जो फाइनेंशियल क्राइसिस का जो इश्यू है वो स्पिल ओवर हो गया, ये दूसरी अमेरिकन कंपनीज को भी इम्पैक्ट करने लगा और देखते ही देखते अमेरिकन इकोनॉमी जो है उसमें रिसेशन आ गया। तो अब इंडियन रेगुलेटर्स ने जो ये स्टेप उठाया है which is a right step, right, अब इसमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है और जो सच है, जो भी मीन्स रिपोर्ट्स हैं वो सारे के सारे जो है वो पब्लिक डोमेन में रखने की ज़रूरत होगी ताकि कॉन्फिडेंस जो है वो इन्वेस्टर्स का बढ़े और दुनिया का कॉन्फिडेंस जो है वो भी भारत की कंपनीज के प्रति बढ़े। System bails out, Times of India का ये आर्टिकल है आपकी स्क्रीन पर। ये जो व्यक्ति है इसका नाम है आ, आ, इनका नाम है सिद्दीकी कपान और ये एक जर्नलिस्ट है। इनकी कहानी यह है कि बेसिकली जो हाथरस गैंग रेप केस हुआ था तो वो वहाँ पर जा रहे थे रिपोर्ट करने के लिए ऐसा कुछ, और जब वो वहाँ पर जा रहे थे और हाथरस में आपको पता है कि जो एक दलित एक बेटी थी, लड़की थी, राइट, टीनेज गर्ल थी, तो इसका गैंग रेप हुआ था, मर्डर हुआ था और इसको इसकी जो कहते हैं ना अंतिम क्रिया वो फटाफट कर दी गई थी। तो आई थिंक पोस्टमार्टम भी नहीं हुआ था, ऐसा कुछ था, तो ये एक बहुत बड़ा इश्यू हो गया था। तो ये कपान जो है वो जब ये हाथरस जा रहे थे तो उनको अरेस्ट किया गया 2020 में और फिर उनको जेल में डाला गया। उनके ऊपर ये यूएपीए लगाई गई और money laundering, prevention of money laundering act जो है इसके चार्जेस भी उनके ऊपर लगाए गए। फाइनली कल उनको रिहा किया गया और 846 डेज जो हैं वो जेल में रहे, 846 डेज। अब जस्टिस कृष्णा अय्यर की जो एक गाइडेंस है 1977 की ये गाइडेंस है, बेल नॉट जेल, राइट, कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को ये गाइड करने वाला एक एक टैगलाइन है, बेल नॉट जेल, कि अगर किसी व्यक्ति पर इल्जाम है तो उनको जेल में मत डालिए, पहले उनको बेल, पहले बेल दीजिए। इन द सेंस के अभी लेट्स से कि किसी व्यक्ति पर आपने इल्जाम लगाया कि इसने ये कुछ गलत किया, लेट्स से, अब जब तक ये प्रूव नहीं होगा तब तक वो व्यक्ति गिल्टी नहीं है, तो आप किसी को ऐसे जेल में रखेंगे, दिस इज नॉट. और ये सिर्फ मैं नहीं बता रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट ने बार बार अलग अलग केसेस में ये बताया है। 2020 का एक जो केस था तो उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि deprivation of liberty even for a single day is one day too many.
एक दिन के लिए भी अगर आप किसी को ऐसे जेल में डालते हैं तो भी वो एक बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ पर आप देखिए 846 days. And let me tell you, ये जो कपान है, अब इनके पास बहुत अच्छे अच्छे लॉयर्स भी थे, उसके बावजूद भी इतना वक्त लगा। कपान की जो बेल है वो मल्टीपल स्टेजेस पर रिजेक्ट हुई, मथुरा कोर्ट में रिजेक्ट हुई, लखनऊ सेशंस में, और इलाहाबाद हाई कोर्ट जिसने बाद में इनको बेल दी, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी इनकी बेल जो है वो रिजेक्ट कर दी थी। और हमारी आईपीसी के जो क्राइम्स हैं, देखिए आप मर्डर में कन्विक्शन रेट कितना है, 42.4%, रेप केसेस में 26, 28.6% जितना कन्विक्शन रेट है, और रायोट्स में 21.9%, और कंट्री में 80% प्रिजनर्स जो हैं वो अंडर ट्रायल्स हैं। तो दिस इटसेल्फ इंडिकेट्स कि ये जेल में डाल देना जो है वो it's more like a punishment. आपको किसी को अगर धमकाना है, डराना है, आप पावर में है तो उसको जेल में आप डाल देंगे तो आपको पता चलेगा कि वो एक लंबे समय के चक्कर में फंस जाएगा, उसके कुछ महीने जो है वो बर्बाद हो जाएंगे और साइकोलॉजिकल ट्रॉमा जो होगा वो तो एक अलग लेवल का ही होगा। तो कई बार ऐसे कुछ लॉज का ऐसे इस्तेमाल जो है वो किया जाता है, which is very very unfortunate. Most victims simply do not have the legal, financial and emotional resources to fight their way out of this maze. ये एक ऐसा दलदल है, एक ऐसा भूल भुलैया है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जेल में डाले जाते हैं तो उनके पास ना तो लीगल सपोर्ट होता है, ना तो उतने पैसे होते हैं, ना तो इमोशनल ऐसे रिसोर्सेस होते हैं कि वो इस दलदल के बाहर निकल सके। लेकिन ऐसे दलदल होना ही नहीं चाहिए। अगर कोर्ट्स जो हैं वो सिंपली जो जुडिशियल प्रिंसिपल हैं, बेल नॉट जेल और innocence, innocent till proven guilty, अगर ये चीज़ों को अगर कोर्ट फॉलो करे तो फिर ऐसी कोई इतनी सारी आपको शक्तिमान होने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, राइट। एक साधारण से साधारण व्यक्ति जो हैं उसके भी अधिकार जो हैं उनको मीन्स उनको सिक्योर किए जा सकते हैं। अब बात करते हैं न्यूज़, कुछ और न्यूज़ आइटम्स के बारे में। No bar on contesting contesting two seats in one poll. एक इलेक्शन और आप दो जगह पर दो सीट से, दो कॉन्स्टिट्यूएंसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन लड़ सकते हैं। क्या आपको पता है हमारे देश में ऐसा रूल है? सुप्रीम कोर्ट के पास ये मैटर गई, सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया कि हम इसको एंटरटेन नहीं करेंगे। द रीजन इज क्योंकि ये जो इलेक्शन का लॉ है, अब लॉ बनाना, पॉलिसी मैटर, ये सारी चीज़ें किसका काम है? ये पार्लियामेंट का काम है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि हम इसको नहीं कर सकते, राइट। अगर लॉ अलाउ कर रहा है तो वो करें, राइट। अगर पार्लियामेंट चाहे तो इसमें चेंजेस जो है वो कर सकती हैं। तो हमारे देश में ऐसा है कि आप एक पार्टी की टिकट अगर आपको मिल गई तो आप दो जगह से लेट्स से इलेक्शन लड़ सकते हैं। मीन्स जनरली ऐसा होता है कि एक ऐसा कैंडिडेट, राइट, आप आई थिंक राहुल गांधी के साथ ऐसा हुआ था, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, लेकिन जो बड़े बड़े ऐसे प्लेयर्स होते हैं कुछ पॉलिटिकल पार्टीज के, वो कोई ए जगह से भी लड़ते हैं और दूसरी कुछ राज, एक राज्य जहां पर उनको लगता है कि नहीं यहाँ पर तो विक्ट्री हो ही जाएगी, लेकिन सेफ्टी के लिए दूसरी जगह पर भी वो फाइल कर देते हैं और वहां पर भी धड़ाधड़ कैंपेन की जाती है ताकि वो हार ना जाए, एक जगह से हार जाए तो दूसरी जगह पर जीत जाए। तो जनरली इसीलिए ये चीज़ करवाई जाती है। तो हमारी जो आरपी एक्ट है, Representation of People Act, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है, खास करके UPSC की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स, आप सिलेबस में डायरेक्टली इसको मेंशन किया गया है आरपी एक्ट। तो सेक्शन 33(7 जो है, तो इसके तहत अश्विनी उपाध्याय जो है एक एडवोकेट, तो उन्होंने पिटीशन फाइल की और कहा कि ये इनवैलिड होनी चाहिए कि एक जगह से एक दो एक व्यक्ति दो जगह से कैसे वोट कर सकता है। It should be like one person one vote and one candidate and one constituency, right. तो ये डेमोक्रेसी का डिक्टम है उन्होंने कहा। और ये सेक्शन 33 सब सेक्शन 3 जो सब section 7 of the act जो है ये अलाउ करता है कि जनरल इलेक्शन हो, बाई इलेक्शंस हो, ऐसे सारे इलेक्शंस में व्यक्ति जो है वो दो जगह से अपना फॉर्म फाइल करता है या फिर दो जगह से कंटेस्ट करता है। 2018 में गवर्नमेंट ने कोर्ट में इस चीज़ के खिलाफ ऑब्जेक्शन लिया था। गवर्नमेंट ने कहा कि लोग can not curtail the right of candidate to contest elections and curtail the politics choice of candidates, के लोगों की ये चॉइस होगी और जो कंटेस्टेंट है उसकी भी चॉइस है कि उसको कहाँ से खड़ा रहना है, तो इसको हटा नहीं सकते। तो I don't think so कि सरकार इसको हटाएगी या फिर पार्लियामेंट में इसको हटाने की कोई चीज़ हमें देखने को मिलेगी। पीएफआई पर मैंने एक अलग से लेक्चर भी बनाया था। ये Popular Front of India है और ये एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन है। तो इसके पांच मेंबर्स, आपको पता होगा कि बहुत सारी जगहों पर रेड्स कंडक्ट की गई थी कुछ महीनों पहले, 2022 के लास्ट क्वार्टर में ये चीज़ हमें देखने को मिली थी। और ये पीएफआई जो है वो बेसिकली एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ और वॉर अगेंस्ट द नेशन वाली एक्टिविटीज़ जो हैं वो चलाती हैं। तो बहुत सारे केसेस हैं, आई थिंक 1400 जितने केसेस इस ऑर्गेनाइजेशन के लोगों के ऊपर हैं पूरे देश के अलग अलग जगहों पर। किसी का हाथ काट दिया, किसी का गला काट दिया, ये वो सारी चीज़ें। तो अब Maharashtra Anti Terrorism Squad जो है उन्होंने पांच पीएफआई के मेंबर्स के खिलाफ चार्ज शीट जो है वो फाइल कर दी है। जो यूनियन बजट है इसमें एक प्रोजेक्ट है, राइट, इस प्रोजेक्ट का नाम जो है वो कहाँ गया, हाँ ये रहा, Upper Bhadra project. तो ये Upper Bhadra project पर जो चीफ मिनिस्टर हैं कर्नाटका के बसवराज बोम्मई साहब, तो उन्होंने ये कहा है कि जो पुरानी कांग्रेस की सरकार थी 1960s से, उन्होंने इस प्रोजेक्ट को निग्लेक्ट किया है।
और अभी ये मैटर जो है वो सुप्रीम कोर्ट तक है और मार्च 2023 में इसकी हियरिंग होगी। और एक बार सुप्रीम कोर्ट का ये लीगल हर्डल क्लियर हो जाएगा तो उसके बाद मिस्टर बोम्मई यानी कि कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर ने ये बताया है कि सरकार जो है वो इस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करना स्टार्ट कर देगी। अब ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यूनियन गवर्नमेंट ने 5300 करोड़ रुपए जो हैं वो इस प्रोजेक्ट के लिए एलोकेट किए हैं और कर्नाटका को दिए हैं। ये कर्नाटका को मिलेंगे तो आंध्र प्रदेश के लोग जो हैं वो इससे नाराज़ हैं और कहते हैं कि ये पानी जो है वो डाइवर्ट हो जाएगा और आंध्र प्रदेश के कुछ एरियाज़ में पानी जो है उसकी कमी हो जाएगी। तो ये बेसिकली तुंगा और भद्र जो नदियां हैं इसके साथ जुड़ा हुआ एक प्रोजेक्ट है, तो इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। Aero India 2023, इसमें एलसीए तेजस जो है तो इसको एक प्रॉपर अट्रैक्शन मिलेगा, अटेंशन मिलेगा, राइट। इसको फुल स्केल में इसको दिखाया जाएगा, इसका फाइनल ऑपरेशनल क्लियरेंस जो है, कॉन्फ़िगरेशन, वो सारी बेसिकली एलसीए की सारी चीज़ें जो है वो दिखाई जाएगी। और इसकी खासियत ये एक सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट हैं, लाइट वेट हैं, एजाइल हैं, तो डॉग फाइट और उसमें काफ़ी अच्छा रहता है। मल्टी रोल सुपरसोनिक फाइटर हैं और ये fly by wire flight control system के साथ जुड़ा हुआ है और इसके साथ साथ एंटी शिप और रिकॉनाइसेंस मिशन के लिए भी ये काफ़ी अच्छा है। किरण रिजिजू साहब ने, जो हमारे लॉ मिनिस्टर हैं, उन्होंने राज्यसभा में ये इन्फॉर्म किया है कि अभी यूसीसी यानी कि Uniform civil code जो है तो इस पर, इसके इम्प्लीमेंटेशन पर अभी कोई सरकार ने डिसीजन नहीं लिया है। और उन्होंने ये कहा है कि सरकार ने ट्वेंटी फर्स्ट लॉ कमीशन जो है उसको ये एक रिक्वेस्ट की है कि आप इसके साथ जुड़े हुए इश्यूज जो हैं यूसीसी के साथ जुड़े हुए उनको आप स्टडी कीजिए और फिर सरकार को रिकमेंडेशन दीजिए। अब ट्वेंटी फर्स्ट लॉ कमीशन जो है तो इसका टेन्योर ट्वेंटी एटीन को ख़त्म हो गया था, लेकिन लॉ कमीशन जो मिनिस्टर हैं उन्होंने ये कहा कि अब यही मैटर जो है वो ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन जो है इसको स्टडी करेगा और फिर रिकमेंडेशन सरकार को देगा, उसके बाद कोई डिसीजन जो है वो सरकार ले सकती है। India hands over hundred nautical charts to Kenya after survey. Indian navy और केनिया की नेवी ने मिलकर एक सर्वे किया था, जॉइंट सर्वे, और केनिया का जो नॉर्दर्न कोस्ट है Lamu Archipelago, तो इसका जो कोस्टल एरिया है तो इसका एक सर्वे कंडक्ट किया गया और 1.8 मिलियन का इसमें खर्च हुआ और अब ये सर्वे जो है वो हमने ऑफिशियली केनिया को हैंडओवर कर दिया है। साइट्स यानी कि convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora, तो इसमें ट्रीज भी आ गए और दोस्तों इसमें एनिमल्स भी आ गए। साइट्स, ये राइट, ये चीज आपको याद रखनी है, सी I T E S. इसको सिटीज भी कह सकते हैं आप, साइट्स भी कह सकते हैं, जनरली इसको साइट्स कहा जाता है। तो ये फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, नाम से ही पता चल जाता है कि एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है कि जो एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं तो इनका ट्रेड ना हो इसके लिए है। तो इसमें जो रेड सैंडर्स हैं यानी कि जो लाल चंदन है, तो इसके बारे में जिक्र हुआ है कि ये लाल चंदन जो है रेड सैंडलवुड जिसको कहते हैं, तो ये एक एंडेमिक ट्री है और ये आपको ईस्टर्न घाट में देखने को मिलता है। वो कौन सी फिल्म थी? पुष्पा, उसमें भी इसको दिखाया गया है ये लाल चंदन को, इसका ट्रेड होता है, ऐसा कुछ है इसमें। ओके, तो चाइना जो है तो जितना कंसाइनमेंट यहाँ से जाता है तो 53.5% लगभग 50% जितना चाइना में जाता है। फिर हांगकांग, सिंगापुर, यूएसए, तो ऐसे कुछ देश हैं जहाँ पर ये स्मगल किया जाता है। और ये स्पीसीज जो हैं वो आपको आंध्र प्रदेश में देखने को मिलती है। इसकी हाइट जो है वो 10 से 15 मीटर तक की होती है और ये बेसिकली इसका इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों प्रोहिबिटेड हैं और ये भारत का सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉइटेड ट्री स्पीसीज है और इलीगली इसको हार्वेस्ट किया जाता है, लॉगिंग की जाती है, इसको काटा जाता है। ये जो शेड्यूल 4 है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का, उसके तहत आता है और IUCN ने इसको एंडेंजर्ड कहा है, रेड लिस्ट में इसको ऐड किया है। और इसकी ग्रोथ की स्पीड जो है बहुत ही कम होती है, 25 से 40 साल जितना वक्त लगता है एक पेड़ को रेड सैंडल रेड सैंडलवुड के पेड़ को मैच्योर होने में। और इसको रोकने के लिए जो अलग अलग एजेंसीज हैं उनको मिलकर कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स करने पड़ेंगे। U.S. military जो है उसको फिलीपाइंस के कुछ बेसिस का अब एक्सेस मिल चुका है, राइट। यूएसए और फिलीपाइंस ने गुरुवार को ये अनाउंस किया कि अब यूएसए के जो ट्रूप्स हैं वो साउथ ईस्ट एशिया का ये जो देश है फिलीपाइंस, तो उसके चार बेसिस को और ज़्यादा चार बेसिस को ये एक्सेस कर पाएंगे। और चाइना के लिए ये एक दुखद खबर होगी। ताइवान से बहुत नज़दीक रहता है ये फिलीपाइंस, तो यहाँ पर यूएसए को एक चार और बेस मिलना जो है तो वो चाइना के लिए ये एक रेड अलर्ट है। और इसके इससे पहले के जो फिलीपाइंस के प्रेसिडेंट थे रोड्रिगो डुटेर्टे, तो ये चाइना के प्रो चाइनीज थे, लेकिन अब जो फर्डिनांड मार्कोज हैं तो ये प्रो यूएसए हैं। Beijing, we know how it is misbehaving with Taiwan और साउथ चाइना सी में भी काफ़ी उसका मिसबिहेवियर रहा है। तो यहाँ पर फिलीपाइंस और यूएसए की पार्टनरशिप जो है it is a good thing, और फिलीपाइंस और भारत की पार्टनरशिप जो है वो भी काफ़ी अच्छी है। और बताइए कि वो कौन सा ऐसा देश है जिसको भारत ब्रह्मोस मिसाइल बेचना भारत ने स्टार्ट कर दिया, कौन सा वो देश है? वियतनाम है, फिलीपाइंस है, ताइवान है या फिर कैम्बोडिया है? कौन सा कौन सा देश है? ये आपके लिए एक प्रश्न है, सोचिएगा इसके बारे में। And that's basically everything in today's discussion dear friends. आज का वीडियो पसंद आया हो तो please share it with other students and do support Mission Life. I'll see you soon. Till then, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.